अक्सर कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हम कहीं बाहर हों या अपने घर के छत पर हो तो हमें कोई कीड़ा काट लेता है। ज़्यादातर कीड़ों के काटने से ज़्यादा दर्द नहीं होता, लेकिन कुछ कीड़े ऐसे होते हैं जिनके काटने से हमें बहुत ज़्यादा दर्द और जलन का एहसास होता है। तो उन्हीं में से एक एग्जाम्पल है ततैया का। ततैया एक पीले रंग का कीट है और मधुमक्खी की तरह दिखता है। ज़्यादातर लोगों के घरों में मंडराते हुए आप इसको आसानी से देखते हैं, यहाँ तक कि घर के दीवारों पर ये छत्ता भी बना लेते हैं। यदि किसी भी प्रकार से इन्हें छेड़ा गया तो वो तुरंत काट लेते हैं। हालांकि ततैया काट ले तो ज़्यादा घबराने की तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका जहर ऐसा नहीं होता है जो कि कुछ ज़्यादा नुकसान पहुंचा सके, लेकिन दर्द और सूजन तो हो ही जाती है। तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि अगर ततैया काट ले तो हमें कौन से उपाय करने चाहिए जिससे उसका जहर जो है तुरंत छूमंतर हो जाए, जिसके बाद दर्द और सूजन पे भी तुरंत आपको राहत देखने को मिलेगी। सबसे पहली बात आपको बता दें, ततैया ने जहां पर भी काटा हो उस जगह पर नींबू का रस लगा दें, इससे दर्द और जलन से तुरंत ही राहत आपको मिल जाएगी। अगर आपके घर में नींबू तुरंत मौजूद है तो फटाफट से इसी चीज़ को आप इस्तेमाल कर लें, नहीं तो इसका दूसरा उपाय के रूप में आप यूज़ कर सकते हैं बेकिंग सोडा का। बेकिंग सोडा ततैया के जहर के लिए एक प्रभावी प्राकृतिक उपचार है। बेकिंग सोडा की झाइयों प्रकृति उसके जहर को बेअसर करने में मदद करती है, दर्द और खुजली से तत्काल राहत देती है। अगर किसी को भी ततैया काट ले तो एक चम्मच बेकिंग सोडा लेकर उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को प्रभावित जगह पर पाँच से दस मिनट के लिए लगा लें। दस मिनट के बाद गुनगुने पानी से धो लें। ज़रूरत पड़े तो आप इसे दोबारा दोहरा सकते हैं, नहीं तो एक ही बार में आपको जो है राहत मिल जाएगी। तीसरा, अगर कुछ नहीं मिला तो घर पे आपको आसानी से किरोसिन तेल तो ज़रूर मिल जाएगा। तो जैसे ही ततैया काट ले तो वहाँ पर मिट्टी के तेल यानी कि किरोसिन तेल को बिना देरी किए उस प्रभावित हिस्से पर लगा लेना चाहिए। इससे दर्द, जलन और सूजन इन तीनों चीज़ों से आपको आराम मिलेगा। वहीं आपको बता दें एक और तरीका, ततैया के काटने पर आप चाहें तो उसी जगह पर तुरंत ही लोहे की पत्ती या फिर कोई कोई भी लोहे की चीज़ हो उसे रगड़ दें। जैसे आप कहीं बाहर हो हैं और आपके पास ना मिट्टी का तेल है, ना बेकिंग सोडा है, ना नींबू है, तो जो भी आपको आसपास कोई लोहे की चीज़ है उसको फटाफट से उस पर रगड़ दें। उसके ऊपर से उसके बाद क्या करें, एक गीले चूने का रस लगा दें तो जहाँ पर से जो उसका दर्द तुरंत ही छूमंतर हो जाएगा। ऐसे ही और टिप्स को जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।